आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनराज की। या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की वृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीतिकार हमें सिखाते हैं कि हमें जिस चीज़ की रक्षा करना है, उस चीज़ की रक्षा करना चाहिए। जो बहुमूल्य चीज़ें होती हैं, रक्षा उसकी की जाती है। जो बहुमूल्य ना हो, उसकी रक्षा ना भी की जाए तो भी चलेगा। जैसे किसी की घर में अगर भूकंप के झटके आए तो सबसे पहले उसको किसको बचाना चाहिए? घर के अंदर रखे सोने चांदी के जेवरात, मकान के कागजात कि खुद को? खुद को और खुद के साथ अपने वंशज को। अगर आपने अपने वंशज को खुद को नहीं बचाया और संपत्ति बचाने में लगे रहे तो बचा तो लोगे, संपत्ति को बचा तो लोगे, लेकिन संपत्ति किसी काम की नहीं रहेगी। कहने का तात्पर्य यह है कि रक्षा जिसकी करना है, उसका ज्ञान होना आवश्यक है। आज वर्तमान के युग में व्यक्ति संपत्ति की रक्षा कर रहा है, इज़्ज़त की रक्षा नहीं कर रहा। वर्तमान का मनुष्य वैभव, ऐश्वर्य, धन की रक्षा कर रहा है, लेकिन अपनी सोच की, अपने चिंतन की रक्षा नहीं कर रहा। वो यही मानता है कि सब कुछ शारीरिक है। आप समझें, शारीरिक नहीं है, सब कुछ मानसिक है। कितना ही बूढ़ा व्यक्ति हो, एक आठ फीट की, पाँच फीट की दीवार को नहीं कूद पाता है, लेकिन अगर पीछे शेर लग जाए तो दस गुनी गति से दौड़ करके वो दस फीट की दीवार भी कूद जाता है। यूँ तो पेड़ में कोई चढ़ने नहीं कहे, कहेगा तो आप चढ़ नहीं पाओगे, और अगर पीछे कोई जानवर दौड़ जाए तो उस पेड़ पर बिना किसी सहारे के भी चढ़ जाओ। कुल मिला के बात सब कुछ आती है आपके लिए मेंटली। आप जितना मेंटली स्ट्रांग होंगे उतना आप अपने जीवन के लिए स्ट्रांग हो पाएँगे। परिस्थितियाँ कुछ नहीं है, संपत्तियाँ कुछ नहीं है, जो कुछ भी है वो आपका मेंटल स्टेटस है। आज की नीति इसी विषय पर की है कि जब संपत्ति जाती है तब ज़्यादा कुछ नहीं जाता, लेकिन जब सोच जाती है तो सब कुछ जाता है। व्यक्ति संपत्ति के जाने पर रोता है, सोच के जाने पर नहीं रोता। आज का ये ट्रेंड चल रहा है, दौर चल रहा है, व्यक्ति केवल पैसा और दिखावे के लिए भाग रहा है। सुंदर सा फोन हो जिसमें आधा कटा हुआ सेवफल बना हो और रिंगटोन नहीं बदली जाएगी क्योंकि लोगों को मालूम चलना चाहिए कि मेरे पास कौन से ब्रांड का है। उसके बाद उस फ़ोन में कवर नहीं लगाएँगे ताकि दिखना चाहिए कि फिफ्टीन है कि फोर्टीन है कि सिक्सटीन है। ये दिखावे का ट्रेंड चल रहा है, केवल संपत्ति के पीछे व्यक्ति भाग रहा है। कोई नई कॉलोनी कटेगी तो वहाँ प्लॉट लेना है, मेरे पास इतना पैसा उसका इंटरेस्ट कहाँ से आ रहा है, मेरे पैसे की बढ़ोतरी कितनी हो रही है। आप पैसे की, संपत्ति की, धन की, वैभव की, ऐश्वर्य की, इन सब की वृद्धि की चिंता कर रहे हो, सोच की वृद्धि हुई कि नहीं हुई? अगर आपकी सोच, आपकी मेंटालिटी ब्रॉड होगी, बड़ी होगी, तो सब कुछ आपके पास होगा। और ये अगर मेंटालिटी, सोच, चिंतन बड़ा नहीं है तो जो होगा वो भी चला जाएगा। तो सोच के दायरे को बड़ा करना है। एक बचपन में कहानी पढ़ी थी, एक राजहंस पक्षी कुएँ पर बैठता है, थक जाता है उड़ते उड़ते। कुएँ के अंदर जो मेंढक था वो पूछता है कि क्यों भाई कहाँ जा रहे हो? बोले मैं तो मानसरोवर जा रहा हूँ। बोले मानसरोवर क्या होता है? अरे बोले इतना बड़ा समुद्र है, इतना बड़ा तालाब है, इतनी बड़ी झील है पानी की कि ऐसे करोड़ों कुएँ आ जाएँ। तो मेंढक कहता है तू पागल है क्या? कुआँ कितना बड़ा कुआँ है, चल अच्छा बता तेरा मानसरोवर कितना है। तो मेंढक एक हाथ फैला करके कहता है इतना। बोले नहीं इससे बड़ा। तो दूसरा हाथ फैलाता है, बोले इतना। बोले नहीं इससे बड़ा। तो मेंढक छलांग लगाता है, बोले इससे बड़ा तो नहीं है, मेरे कुएँ से बड़ा तो तेरा सरोवर नहीं है। राजहंस पक्षी कहता है मानसरोवर इससे बहुत बड़ा है। लेकिन मेंढक की सोच कितनी थी? कुएँ जितनी, इसलिए उसने कभी माना नहीं, इसलिए कभी माना नहीं उसने। आपकी सोच कितनी है, आपकी सोच का दायरा जितना बड़ा होगा आपके जीवन में रिस्क उतनी बड़ी होगी, और जितनी बड़ी रिस्क, जितनी बड़ी सोच का दायरा होगा, जीत भी उतनी ही बड़ी होगी, चीजें भी आपको उतनी ही बड़ी मिलेंगी, आप प्राप्त भी उतनी बड़ी चीजों को कर पाएँगे। जो लोग सोचे छोटे से सोच के दायरे को रखते हैं वो ज्यादा चीजें जल्दी प्राप्त नहीं कर पाते। आपकी सोच का दायरा कितना है? आप कोटा के लेवल का सोच रहे हैं, राजस्थान के लेवल का सोच रहे हैं कि भारत के लेवल का, कि विश्व के लेवल का? आप जो चाहेंगे आप वो बन सकते हैं। आपकी सोच पर आपका सब कुछ डिपेंडेंट है। और मेरा मानना है कि जो पारस्परिक संबंध है, एक दूसरे के प्रति जो प्रीति की भावना है, वो भी सोच पर ही डिपेंडेंट है। व्यवहारिक, आध्यात्मिक, पारिवारिक, सामाजिक सारे रिश्ते, सारी परिस्थितियाँ आपके ब्रॉड माइंड के ऊपर डिपेंडेंट हैं। दुकान में नौकर काम कर रहा है, घर पर कोई कर्मचारी है, आप उसको नौकर मानते हो, तो वो भी आपको मालिक मानता है। आप उसको अपना मानो, वो भी आपको अपना मानेगा। आज शादी होने के बाद लड़की कहती है, मम्मी जी। वो ये नहीं कहती कि माँ, ये मेरी मम्मी है और ये मेरी मम्मी जी हैं। मतलब उसने जी लगा करके डिफ्रेंसिएशन कर दिया है। ये सोच छोटी है। ये बोले कि ये मेरी माँ है। लोग कंफ्यूज हो जाए कि सासू माँ है कि सगी माँ है। ये जो सोच का दायरा बड़ा करना पड़ेगा। बहू सोचे कि ये मेरी सास है तो सास भी सोचेगी कि मेरी बहू है। बहू सोचे कि ये मेरी माँ है तो सास भी सोचेगी कि मेरी बेटी है। हर व्यक्ति के प्रति, हर चीज के प्रति आपको अपने सोच के दायरे को बड़ा करना चाहिए। हर चीज के प्रति, एक एक चीज के प्रति जितना आपका सोच का दायरा बड़ा होगा। आप देखो, सामान्य व्यक्ति जब घर से निकलता है व्यापार के लिए, वो यही सोच के निकलता है पाँच हजार, दो हजार का सामान बिक जाए, दो चार सौ रुपये बच जाएंगे, अपना काम घर चल जाएगा। लेकिन विशेष व्यक्ति निकलता है तो वही सोचता है कि आज फिर से पांच लाख कमाना है। सामान्य बच्चा पढ़ने के लिए आता है स्कूल में तो सोचता है कि पास होना है, लेकिन एक विशेष बच्चा जब आता है वो सोचता है कि मुझको हजारों के बीच में टॉप करना है। तो सोच का दायरा उसका बड़ा है। ध्यान रखना, जब सोच चली जाती है तब सब कुछ चला जाता है। संपत्ति गई तो फिर से आती है, सोच गई तो फिर से नहीं आती। आप किसको देख करके क्या सोच रहे हो, आप किस चीज को देख करके किस चीज को कहां तक ले जा सकते हो, ये आपकी सोच का दायरा है। कॉपर के वायर, ध्यान से सुनना, कॉपर के वायर और थोड़ी सा इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेट, इन सारी चीजों को इकट्ठा करके एक व्यक्ति ने तार वगैरह जोड़ के बल्ब बना लिया और आपने उस कॉपर के वायर को कचरे में ही छोड़ दिया, क्योंकि आपका सोच का दायरा बड़ा नहीं था। सोच का दायरा जिसका जितना बड़ा होगा वो उतना बड़ा व्यक्तित्व होगा। अगर राजा बनना है तो देश का सोचना पड़ेगा और पार्षद बनना है तो कॉलोनी का सोचना पड़ेगा। आप किसी व्यक्ति विशेष से राग करते हो तो आप सबके नहीं हो पाओगे। सबका बनना है तो सबके जैसी बड़ी सोच रखना पड़ेगी। आ, कहते हैं जैन आयुर्वेद में कि जितना आपके हिस्सा होता है कलाई का, इतना आपका दिल होता है। इससे बड़ा होगा तो बीमार हो जाओगे, इससे छोटा होगा तो बीमार हो जाओ। मेरा दिल तो बहुत बड़ा है, आपका बात समझना मैं क्या कह रहा हूँ, जिसका दिल और दिमाग जितना बड़ा होगा उतना दूर का सोच पाएगा। और सोच छोटी होती है तो आप चीजों को बहुत रिजर्व करके चलते हो। अब मैं, मैं आपको एक दृष्टांत देता हूं। जिनकी छोटी सोच होती है वो तेज आवाज में बात करते हैं। उसको अगर पास में रखी हुई किताब भी चाहिए होगी तो तेज बोलेगा, अरे वो किताब देना। तेज क्यों कह रहे हो भाई? सोच छोटी है, तेज बोल रहा है ताकि तुम दबके रहो, तुम डर जाओ कि कोई और है। छोटी सोच के लोग आगे ज्यादा देर तक नहीं चल पाते और वो रिश्तों को भी कंटिन्यूटी में नहीं ला पाते। जो रिश्तों की बात करते हैं जब अपन, तो जो निभाना जानता है, जिसकी सोच निभाने की है, कॉम्प्रोमाइज की है, वही व्यक्ति रिश्ते निभा पाएगा। मेरा एक पर्सनल व्यू है, आपका आप जानो कि जब सोच में मोच आ जाती है तब रिश्तों में खरोंच आ जाती है। जब आपकी सोच में मोच आती है ना तो रिश्तों में खरोंच आना चालू होती है। और रिश्तों में एक बार खरोंच आई तो रिश्ते तो गुब्बारे की तरह हैं, हल्की सी खरोंच लगी वहीं खत्म। और पहले के ज़माने में तो रिश्ते फिर भी गाढ़े थे, पक्के थे, अब तो और कच्चे हैं। कांच भी मजबूत है उन रिश्तों से, थोड़ी सी ठोकर लगती टूट जाते हैं। तो मोच पैर में आ जाए तो चल जाएगा, सोच में ना आए। अगर आपकी सोच में मोच आ गई है तो रिश्तों में ऐसी खरोंच लगेगी कि जिंदगी भर का दाग रहेगा। सोच को बड़ा करें। आप लोग रास्ते में चल रहे हो और एक पेड़ है ऑन द वे, कॉमन है, उसमें आम लटक रहे हैं। एक छोटी सोच का व्यक्ति सोचेगा भैया पूरे तोड़ लो, कोई ले गया तो। बड़ी सोच का व्यक्ति सोचेगा एक ही लो, कॉमन है, सबको मिलना चाहिए। सोच को बड़ा करना है और सोच को मेरा मानना है इतना बड़ा करना है कि उससे बड़ा कुछ ना हो पाए, उससे बड़ा कुछ ना हो पाए। घर चलाने वाली एक मां बड़ा सोच रखती है, वो केवल अपने ही बच्चे को नहीं देखती, वो पूरे परिवार को देखती है, तब घर चलता है। व्यापार करने वाला व्यक्ति अपना नहीं सोचता, अपने साथ वालों का भी सोचता है कि मेरे अधीन लोग काम कर रहे हैं, इनका भी तो कुछ हो। तो वो सोच बड़ी रखता है। एक बात ध्यान रखना, अगर आपके अंडर रहने वाले लोग खुश हैं तो आपकी तरक्की बहुत होगी, क्योंकि उसकी जो दुआ रहेगी वो कई गुना अधिक काम करेगी। तो सोच को बड़ा करना है हमें।
चीजों को बड़ा नहीं करना। एक व्यक्ति अपनी माँ की फोटो को लेके गया फ्रेम कराने। जब वो फ्रेम कराने के लिए ले गया और उसने फ्रेमिंग वाले को दी, तो फ्रेमिंग वाला कहता है भैया इससे छोटा फ्रेम मेरे पास है तो फोटो छांट दूं क्या? धीरे से वो कहता है नहीं, फ्रेम बड़ा करो, मेरी माँ की फोटो को छोटा मत करो। क्योंकि उसका सोच बड़ा था। जिसका सोच छोटा होगा वो ये बोलेगा भैया मिनिमाइज कर दो। अब तो एआई आ गया है ना, जितने बुजुर्ग लोग हैं उनसे कहना कि अब सोच के दायरे को बड़ा करो। एक बिजनेसमैन पैसा कमाने की चाह रखता है और वो कपड़े की दुकान खोल लेता है, दवाई की दुकान खोल लेता है, कोई भी बिजनेस कर लेता है। उसका सोच का दायरा छोटा है, इसलिए वो एक बिजनेस पर डिपेंडेड है। जिसका सोच का दायरा बड़ा होगा वो मल्टी बिजनेस करेगा, तभी जाके मल्टी बिलियनर बनेगा। आप समझना मैं क्या कह रहा हूं। कपड़े की दुकान भी होगी, जमीन भी बेचेगा और दुनिया के सारे काम होंगे, सब करेगा। लोग मुझसे पूछते हैं कि कौन सा व्यापार करूं सफलता मिल जाए। मैं कहता हूं कि जिसमें पैसा कमा सकते हो वो सब व्यापार कर सकते हो। किसने कहा कि एक ही व्यापार तुम्हारी जिंदगी के लिए है? तुम्हारी जिस ओर मेहनत और सोच रहेगी उस ओर तुम व्यापार कर सकते हो। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, हम क्या पढ़ाई करें क्या नहीं करें, हम कौन सी पढ़ाई कर सकते हैं। अरे जो तेरा इंटरेस्ट ऑफ फील्ड हो वो कर लो, बस सोच बड़ी रखना। एक कोटा है, अगर यहाँ रास्ते में कोई लड़का एक लड़की के साथ जा रहा हो तो आप यही सोचोगे पिताजी का पैसा उड़ा रहे हैं। कभी जाके उनसे पूछना, हो सकता है वो सगे भाई बहन भी हो। सोच की दायरे को आप छोटा करके रखे हो। आज कोई व्यक्ति अगर साधुओं के पास भी आता है ना, तो आप सबसे पहले विपरीत सोचते हो, पैसे वाले को घेर के रखा है। नहीं नहीं, सोच की दायरे को बड़ा रखें, क्योंकि सोच में अगर मोच आ गई तो सब, सब कुछ खत्म हो जाएगा, रिश्तों में खरोंच आएगी और रिश्ते गए तो तुम्हारे पास बचेगा क्या? बताओ, जब पैदा हुए थे आपके पास क्या था? एक मां, एक पिता, दो रिश्ते थे। फिर धीरे धीरे आप बड़े होते गए, तुम्हारी सोच विकृत होती गई, सोच में मोच आती गई, माता पिता में तुमने माता पिता नहीं देखे, ये तुम्हारी सोच छोटी होती गई, तुमने नए नए रिश्ते बनाए, पुराने छोड़ते गए और पुराने रिश्ते छोड़ते गए। तुम्हारा जीवन वहीं से ही सेकंड गियर रिवर्स में लग चुका है। फर्स्ट आगे का नहीं, गाड़ी चलाई ना आप लोगों ने, उसमें स्पीड जितनी आगे होती होती है उतनी पीछे भी होती है। रिवर्स गियर में भी स्पीड होती कि नहीं, गियर लगते कि नहीं? बस सोच को विस्तृत रखें। तो मेरा मानना है इतनी बड़ी रखें कि दुनिया का सब कुछ उसमें समाविष्ट हो जाए।
आपकी सोच कितनी है मुझे नहीं पता, मेरी सोच मैं बड़ी रखता हूँ। मेरे सामने अगर कोई दुखिया भी आता है तो मैं यही सोचता हूँ कि दुखी नहीं है, ये भटका भगवान है। मेरे सामने कोई पैसे वाला भी आता है तो मैं यही सोचता हूँ, ये पैसे वाला नहीं है, ये भी भटका भगवान है। मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही, जिनालय के अंदर आते ही आपकी सोच कितनी बड़ी हो रही है। किसी ने आपकी द्रव्य की थाली से एक मूठा चावल उठा लिया, द्रव्य उठा ली, तो आप वहीं लड़ पड़ोगे उससे। ही हमसे बिना पूछे मेरी कैसे उठा ली? कोई बात नहीं, तुम एक मूठा चावल और रख लो। अगर उसने सब कुछ डिस्टर्ब कर दिया, कोई बात नहीं, तुम फिर से सेट कर लो। तकलीफ नहीं होना चाहिए। अगर तुम्हारी द्रव्य अच्छी है, कोई तुम्हारे द्रव्य से भगवान की आराधना कर रहा तो कोई बात नहीं, प्रसाद तुमको मिला था उसने ले लिया, कोई बात नहीं। सोच बड़ी होगी तो नसीब पर आओगे, सोच बड़ी होगी तो नसीब बड़ा होगा। एक व्यक्ति दुकान पर बैठा है, एक गरीब माँ बाहर निकलती है, उसे कहती है, सेठ जी मेरे बेटे को प्यास लगी है, पानी पिला दीजिए। सेठ जी कहते रुको आदमी आ रहा है। सेठ जी क्या बोलते हैं? रुको आदमी आ रहा है। पांच मिनट बाद वो फिर कहती है, सेठ जी मेरे बच्चे को बहुत प्यास लगी, मेरे बच्चे को पानी पिला दीजिए। बोले रुको आदमी आ रहा है। दस मिनट हो गए, पंद्रह मिनट हो गए। वो माँ कहती है, सेठ जी कुछ देर के लिए आप ही आदमी बन जाइए ना, कुछ देर के लिए आप ही आदमी बन जाइए। सेठ के पास पैसा संपत्ति था, सोच नहीं थी। जिसके पास सोच होती है वो दया करने में सोचता नहीं है। आपकी सोच कितनी बड़ी है, आप अपनों तक सोचते हैं कि सबका सोचते हैं? आप सबको सोचेंगे, सबको लेके चलेंगे तो ही आप वर्ल्ड वाइड हो पाएंगे। एक अच्छा नेता वही होता है जो सबको लेके चलता है। जीतना चाहिए हमारी टीम, जीतना चाहिए देश, ना कि मैं। आप देखना जो खिलाड़ी मैदान पर होते हैं ना, वो कितनी ओवर खेल ले, लेकिन कितनी ओवर खेलने के बाद भी वो थकता तभी है जब वो मानसिक रूप से थकता है। सोच से थकेगा तो थकेगा। मैं भी तो रोज जिंदगी रोज तीन बजे से चालू करता हूं अपनी रात्रि के, लेकिन सोच अच्छी है तो सब कुछ अच्छा है। अगर कोई परिस्थिति आपके साथ विपरीत भी है, कोई व्यक्ति भी विपरीत हो गया है, तो भी सोच को पॉजिटिव ही रखें, अच्छा ही रखें। सोच अच्छी रखेंगे तो ही कल का अपना भविष्य अच्छा होगा। भूलना नहीं, सोच में मोच आ जाए तो रिश्तों में खरोंच आ जाती है। रिश्ते बना के रखना है, सोच को अच्छा बना के रखें। शेष आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की।